नमस्कार मित्रो उत्राखन मुक्तिविस्टी विद्याले के कम्यूनिटी डीडियू हेलो हल्दवानी में आपका बहुत स्वागत है 91.2 मेगा हेट्स की फ्रिक्वेंसी पर आप इस डीडियो को सुन पा रहे हैं कारिक्रियम चल रहा है शिक्षा का पहिया और हमारे साथ एक सिक्षा का आज मौजूद है आरपी सिंग जी हमारे साथ मौजूद है जो कि इस वक्ते राज की उचितर मादमे की विद्याले नवाड खेडा गौलापार में तैनात हैं ड्राइंग और इकनोमिक्स के वो टिचर हैं और बहुत अर्सा रहा है अभी लंबा अन्भव उनका सिक्षा विवाग का है तो हम आज कुछ सिक्षा की बातें करेंगे और उत्रकन मुक्त विद्याले की भी कुछ हम बातें करेंगे आरपी सिंग जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे स्कारिक्यों में धन्य परेंगे लेले का शुक्रिया करना चाहता हूं बहुत शुक्रिया सर आपका भी और आप से तो विद्याले है आप लोगों से ही। आप तो सर आपने पूरी पढ़ाई की जो आपकी ललत थी कि मुझे पढ़ना है वह अपन ड्स्टेंस लर्निंग से ही किया है तो थोड़ा Department उत्तराखन में एजर टीजीटी लगा था और मेरा अपर्टमेंट हुआ था राज की एंटर कॉलेज चम्तोला में उसके बाद मेरे मन में ऐसा था कि शायद मेरी एजुकेशन जो है वह अभी अधूरी है मेरे मन में ऐसी ललक थी और ऐसी भूख जो इस्टड शिक्षा से सम रिखालियों से पर्मिशन लेकर के अनुसी लेकर के अनुमती लेकर के मैंने अपनी सिक्षा को जारी रखा ओर मैं इस समय तीन सब्जक्टों में पी जी हुँ एक सब्जक्ट मेरा मनौवग्ज्ञान था और मनवग्यान से मैंने जो किया है वो डिस्टेंस एजुकेशन जो की पूरे भारत में एक जानी पहचानी इन्वस्टी है इगनु इंद्रा गांधी राष्ट्य मुक्ति विश्विद्याले नहीं दिल्ली वहां से मैंने मनवग्यान से कंप्लीट किया है और दूसरा सब्ज सास्र है एंफिल है और उसके बाद मेरा जो अभी भूख पूरी नहीं हुई थी स्टडी की आप सिक्षा की भूख पूरी नहीं हुई थी मैंने फिर इगनु सही बियर्ड किया और बियर्ड में भी मेरे 74 पटंट है उमर तो मेरी इस समय लगवक 40 साल है लेकिन यह जो सिक् सिदाले चल रहे हैं जैसे राजिस्थान में वर्दमान महाविर्ण कोटा में है वह भी अपनी शिक्षा के रूप में एक अलग राजिस्थान में जगाए हुए हैं तो जो वर्किंग परसन है या कोई स्कूल नहीं जा सकते या चोटे तपके के लोग है या फिर जो गरीचाट में जो का जो एक केंदर बनाया या बहुत ही लावकारी है हम लोग अबने काम काज करते हुए दैनिक काम काज करते हुए हम अपनी शिक्षा को पूरा कर सकते हैं बहुत अच्छा भी श्रिदाले है उत्राखंड मुक्ति श्रिदाले आज के समय में बरतमान समय में पूरे उत्राखंड में बहुत अच्छी अपनी भूमी का निवा रहा है। जैसे सिक्षा विवाग के जितने भी करमचारी हैं या अन विवागों के भी बहुत सारे करमचारी या टीचर या कोई ऐसा कोई परसन है वो अपनी जो पूरी शिक्षा है वो उत्राखंड मुक्तिश्विदाले को रिफर करते हैं. ज़ादातेर लोगों के बारे में पता नहीं है तो लोगों ने अपनी शिक्षा पूरी करने के लिए अपने قدم बढ़ाए और उनका मन और उनका जो विश्वास है उत्राखन मुक्त्व शिदाले की तरफ गया आज भी मुक्ति विश्विदाले बहुत अच्छा काम कर रहा है, मैंने भी बहुत सारे ऐसे रहे, मेरी मिसिज जो है, उन्होंने भी इसी विश्विदाले से में सिक्षा सास से किया है, अच्छी डिविजन आती है, टीचरों का सयोग मिलता है, बुक्स कभी हो जाता है कि दे अच्छी डिविजन बन जाती है, क्योंकि जैसा बच्चा लिखेगा वैसी उसकी डिविजन आएगी, तो पूरे विश्विदाले का इस तरह बहुत अच्छा कदम है, मैं धन्यवाद बोलता हूँ उत्राखंड एजुकेशन हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट को और बिए जो मैंने देखा सब्जक्ट कॉमिनेशन नहीं हो पाता बच्चों का, तो बिए संस्कित से करके, फिर बिए संस्कित से तीनों साल कर लेगा, फिर एमे क्या कहों, लिटेचर हिंदी से एमे कर लेगा, तो कम से कम लेक्चरर सिप के लिए जो इंटर कॉलिजों में जो लगबग एक लाग के करीब हां के सुड़ेंट हैं, हां पर जन डॉल हैं, क्यों कुछ साल पहले कई सारे कुमाव इस विद्यालाई ने अपनी जो प्राइवेट के बच्चे थे वो भी हां रेफर कर दे हैं, कि हम अब प्राइवेट परिक्षा नहीं कराएंगे, क्यों का स अब प्राइवेट सारे बच्चे जो प्राइवेट करते हैं वो भी हां आते हैं और बाकि जो ऐसे डिग्रियां लेना चाहते हैं वो भी हैं प्यार और लगातार अपने भवन में विसे विद्यालाई आ चुका है, आपने तो उंचा पूल का कारेले देखा था, तो बहुत सारे नहीं नहीं वो किसा स्ट्डी की खुले हैं समय की मांग को देखते हुए, आई टी के खुले हैं भी आई टी अकादमी यहां पर सरकार ने सैंक्सिंट की है, आई टी अगी भी हां पर बनने वाली है, बहुत अच्छा बहुत अच्छा लगा कि एक विसे उद्याले से जुरे हुए यक्ति हमें मिले हमें भी अच्छा लग रहा है, सर आप शिक्षा में पिसले कितने सालों से हैं, मैं इस समय में बाइस साल से मेरी सेवा चल रही है, तो आपके उम्र के हिसाब से आपकी सेवा बहुत ज़्यादा लग रही है, क्या आप बहुत जल्दी लगे आपका सिक्षा का सिक्षा विभाग का सुदूर पहाडों में भी रहे हैं अभी तो गॉलापार में हैं, तो क्या लग रहा है, इंडॉल्मेंट सिक्षा का बड़ा है, बच्चों का लगे है, जब से यह कोरोना काल कोविड नाइंटीन स्टार्ट हुआ है, तो एक तो जो स्कूलों की जो फीस है, तो गार्जन्स जो है, वो प्राइवेट स्कूलों की फीस से ज्यादा परिशान हुआ, तो उस फीस को ना देने, एक तो कोरोना काल चल गया, उपर से लोगों की जो अर्निंग जो आर्टिक्स रोत थे, वो बंद हो चुके थे, तो इसलिए परिशन टेपाइटमेंट में मेरे खुद के स्कूल में, बहुत सारे बच्चे जो है, प्राइवेट स्कूल या स्थी बोड के स्कूलों से छोड़ करके अपनी टीसी लेकर के हमारे विद्यालों में एडमिशल ले रहे हैं, और उसका यह नतीजा है, ऐसा भी रहा है, संक्या भी बढ़ रही है, और इंडॉल्मेंट बढ़ा है, बिल्कु सरकारी में लोगों का भरुसा और बढ़ाने के लिए क्या कोशिश है की जाने ची आपको लगता है, क्यों बच्चा प्राइवेट की तरफ भाग रहा है, अब तो आपने कुछ मॉडल स्कूल भी सरकार का वो उनको लभाता है, क्या वज़ा है कि जादा तर लोग अपने बच्चों को अंग्रेजी मीडियम स्कूल में डालना चाहते हैं, बिल्कु सही बात कही है, देखा जाए तो मैडम यह जो आज के यूग में जो इंगलिस मीडियम का जो ग्राफ बढ़ा है, बच्चा हम सोचते हैं, कि हर परेंट सोचता है, कि मेरा बेटा इंगलिश में बोले, उसका इंगलिश का कॉम्मिनिकेशन बहुत अच्छा हो, तो जैसे तैसे बच्चे को आप क्योंकि जिस तरीके से हवा चल रही है, हमारे जमाने में पहले शिश्यमंदिर, विद्यमंदिर हुआ करत चल दुब आप के अच्छा बेटा करते हैं, इस तरह का यहां पर भी पुरा एक किया जाना चाहिए, कि मेडियम ले शुरू करें, और आपका ड्रेस नहीं कुछ जाएं, यह यह बात सही है, जैसे आभी उतरा खंट सरकार ने जो मौडल स्कूल चलाएं, यह जो इस तरह का तो मौडल स्कूल चलाएं तो मौडल स्कूल तो बहत अच्छे चलाएं, टीचर स्टाब पूरा है और उसका स्कूल के जो बिल्डिंग है वो बहत अच्छी है, फर्नीचर हमारे सरकारी स्कूलो में ज्यादा था है, मतलब बहुत कम बिद्दल आ, बैटने की वुर्षा पिल् इस्कूल बनाएए वहाँ पे दो तरेके की स्कूल चल रहे हैं, एक तो हिंदी मेडियम का और एक इंगली मेडियम, तो ऐसे मॉडल जो आधर्ष बिद्याले बनाएएं तो उनकी जो मानिता मिली है, वो सीबसी बोड से मिली है, उनको इंगली मेडियम में पढ़ाया जाएग बाकी तो सरकार ने बहुत अच्छा कर रखा है, बहुत TFT टाइक के ऐसे स्मार्ट कलासे से स्टार्ट कर रखी है, टीचर लोग आधनिक तक्निक्यों से पढ़ा रहे हैं, ऐसे स्कूल में मेरे खुद के स्कूल में बहुत अच्छा क्या कहा है, एक सिस्टम लगाया है, जो उ एसे सिस्टम को चलाने के लिए जो हमारा सिस्टम लगाया है, उनको ट्रेनिंग की बहुत जरूरत है, अगर हम कोई नया सिस्टम के कि हम जो पराने ट्रेंड पे जो चल रहे हैं उनको ऐसी आप देखा हुआगा आज कल का बच्चा जो है नया मोवाइल जल्दी सिख जाता को जो हम जैसे एज वाले है वो मोवाइल का अपरेट्टिंग सिस्टम कम जानते हैं ऐसी जो इसकूलों में जो सिस्टम लगा रखे हैं उनको ट्रेनिंग की व्यूस्ता होनी चाहिए ट्रेनिंग नई चलती रहती है गहिन उसको क्या है फॉलो करने की जरूबत है बहुत अ से प्रोगाम चलते हैं डायट की तरफ से समय समय पर हमारी ओनलाइन ट्रेणिंग या फिजिगली ट्रेणिंग भी होती रहती है तो अच्छी टेक्निक सिकाया जाता हूं पे लेकिन उनको फॉलो करने की जरुबत है उनको उनको पर चलने की जरुबत है तो सर कोई चलते हैं स शॉटान देखा देखा मेने इसकी बिल्डिंग देखी बहुत अच्छे बिलडिंग बनी है बहुत अच्छा vielen शॉटान है अपकी इन्वस्टिमें मैं बैठा हूं बहुत शॉटान वहल है सब लोग अपने अपना काम कर रहे हैं और उत्राखंड के जितने भी बच्य है मेरी पर्सनली लेक्तिगत रूप से सला है कि अगर कोई बच्चा किसी तरीके से अगर अपनी शिक्षा बीच में छोड़ काया तो विश्रुद्याले के द्वारा अपनी ग्रियोशन या कोई अन्य भी प्रोफेशनल कोर्स कर सकता है जी तो सर्क हम चाहेंगे कि आपके जो बच्चे हैं वो हमारे महां आपने विजिट के लिए लाएंगे तो हम बच्चों को आज जानना बहुत जरूरी है कि रेडियो कैसे रन होता है कैसा एडिटिंग होती है कैसे बोला जाता है माइक पे कैसे कम्यूनिकेशन किया जाता है आप बच्चों को यहां विजिट के लिए लाएंगे तो हम बहुत अच्छी बात कही है कि जैसे हमारे स्कूल के बच्चे आ जाये तो हमारा इनवस्टी क्योंकि हाई स्कूल इंटर पास करने का वद विश्वध्याले की तरफ ही अपनी दोर लगानी पड़ती है तो हमारे बच्चों को भी अगर बच्चों को बहुत अच्छा माधिया है और आप मतलब स्किल जो है ना कॉम्मिकेशन स्किल ना बच्चों के अंदर जो है तो थोड़ा मैं समझता हूं कि अगर ऐसे प्लेट फार्मों पे अगर बच्चों को गिजिट करवाए जाए तो आपनी बात को रखने में सक्षम होंगे तो आपने जो इस्यूज है अपने जो मुद्धे है वो यहां पर रखें क्योंकि सिक्षक जो एक बहुत बड़ा समुदाय है हमारे रेडियो का एक बड़ी कम्यूटी है सिक्षक जो होता है शिक्षक जो है वो देश का निःमान करता है मेडम तो मैंने देखा है कि सिक्षक हर तरीके से बच्चों के अंदर वो चीज और उस देश का निःमान क्योंकि हम भी अगर टीचर बने तो कहीना कहीं हमारे गुरूजी बहुंगे या आप और हम जो मंच पर बोले तो एक टीचर का तो सम्मान अभी भी है और हमेशा रहेगा आधी काल तक रहेगा तो हम ये भी चाहेंगे कि जो भी अधिवेशन होते हैं उसमें अपने वेतन भत्तों चुट्टियों के अलावा भी सिक्षक और बड़े फलक पर सोचे कि क्या आज कम्या हैं हम में क्या कम्या हैं क्य तो कहीं ना कहीं जो हमारा जो खुद का जो ब्यक्तिकत लाव है ना ब्यक्तिकत लाव की जादा बाते करते हैं बिलकुल तो हम एक संदेश है कि जो भी अधिवेशन अभी हो रहा है वो पदादिकारी को आप यहां पर लाएं हम लोग उनसे भी बात करना चाहिए मैं तो य नेंताल जनपत की हां पर कारी करणी बनेगे तो बहुत शुक्रिया से आपका यहां अपना किर्टे रहने के लिए दन्यवाद मेडम सबसे पहले तो आपको धन्यवाद के आपने विश्रुद्याले से संबंधित मेरे भी विचार सुने और आप इन्वस्ट्री के लिए इ हमारे साथ बने रहने के लिए अगर एक बात्चीत आपको पसंद आई हो तो अपना फीडबेक हमें जरूर दीजीगा हमारा यूट्यूब चैनल है फेस्बुक पेज है हेलो हल्दानी नाम से आपकी फीडबेक का हमें बहुत बेसबरी से इंतजार रहेगा इसी के साथ अपन